आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, हमें इस क्वेश्चन में बोला है कि foot of the perpendicular from the point P to the plane this क्या होगा ये बताओ, ठीक है। मतलब हमें इस प्लेन पे, इस प्लेन पे इस पॉइंट का foot of perpendicular find out करना है। तो देखो इसको डायग्राम से समझो। मान लो ये हमारा कुछ इस टाइप का प्लेन है, ओके। अब इस प्लेन से अपन क्या कर रहे हैं, एक पॉइंट है हमारा, मान लो यहाँ पे एक पॉइंट है और उससे अपन फुट ऑफ perpendicular यहाँ पे फाइंड आउट करना चाहते हैं। इसका मतलब ये जो हमारा पॉइंट होगा वो इन दोनों के बीच का, इन दोनों के बीच का जो मैं स्ट्रेट लाइन खींच रहा हूँ वो हमारा perpendicular होगा किसके, इस प्लेन के, ठीक है। तो ये पॉइंट हमारा मान लो P है जो कि दिया है 1 3 4। तो हमें अगर मैं इसको पॉइंट A बोल दूँ जहाँ पे ये प्लेन को इंटरसेक्ट कर रहा है, ठीक है, तो ये A पॉइंट ही हमारा क्या होगा, फुट ऑफ perpendicular, ठीक है। तो हमें चाहिए पॉइंट ए का कोऑर्डिनेट। इसके लिए अगर मैं यहाँ पे एक फार्मूला आपको बताऊँ, रिकॉल करवाऊँ कंसेप्ट, ठीक है, तो वो हमारा होता क्या है, अगर कोई प्लेन मान लो A X plus B Y plus C Z plus D equal to zero के फॉर्म में दिया हो, ऐसा कोई हमारा प्लेन दिया हुआ है, ठीक है, जो कि इस प्लेन का इक्वेशन मान लो ये हमारा ये है। अब देखो अगर मेरे को फुट ऑफ perpendicular चाहिए होगा तो हमारा फार्मूला क्या होता है, x माइनस एक्स वन, और एक्स वन हमारा होता क्या है, ये, ये जो 1 3 4 है, ये पी पॉइंट को अगर मैं बोला होता है यहाँ पे जनरल एक्स वन वाई वन और जेड वन, तो यही हमारा x one y one z one होता है, जहाँ से हमें foot of perpendicular find out करना होता है। तो ये x one x minus x one upon, जो हमारा फार्मूला लिख रहा हूँ मैं, एक्स माइनस एक्स वन होता है, फिर upon A is equal to y minus y one upon B is equal to z minus z one, z minus z one, मैं यहाँ पे लिखता हूँ z minus z one upon C is equal to, यहाँ पे होता है माइनस, अगर मेरे को फुट ऑफ perpendicular चाहिए होगा तो माइनस, और जो ये हमने एक्स वन वाई वन और जेड वन जो यहाँ पे लिखा है इसको अपन प्लेन में सेटिस्फाई करवा देंगे, पुट कर देंगे, तो ये हमारा हो जाएगा A x one plus B y one plus C times z one plus D upon जो हमारा यहाँ पे एक्स और वाई जेड का कोफिशिएंट यानी डायरेक्शन रेशियो जो हमारा इस प्लेन का ए बी सी, उसका होल स्क्वायर का सम, ठीक है। तो ये हमारा फार्मूला हो जाता है foot of perpendicular find out करने के लिए। अब इसी फार्मूला के बेसिस पे अपन क्या करेंगे, फुट ऑफ perpendicular यहाँ पे ए पॉइंट का कोऑर्डिनेट फाइंड आउट करेंगे। तो देखो क्या हो जाएगा हमारा, बाय द फार्मूला अपन लिख सकते हैं x minus x one y one z one हमारा क्या है 1 3 4, तो x minus one upon A B C हमारा है क्या, ए बी सी हमारा देखो यहाँ पे जो हमारा ए बी सी है कंपेयर करो तो 2 है ए, बी हमारा माइनस वन है और सी हमारा 1 है, तो two x minus one upon two is equal to y minus, ये देखो वाई वन हमारा क्या है 3 अपॉन बी हमारा है क्या यहाँ पे माइनस वन, Is equal to z minus और जेड वन हमारा क्या है? फोर अपॉन यहाँ पे देखो ये z का जो कोफिशिएंट यानी कि वन है तो डायरेक्शन रेशियो z में हमारा वन है इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? माइनस। अब इस पे अपन पुट कर देंगे इक्वेशन, यहाँ पे अब एक्स वन वाई वन का और जेड वन का वैल्यू पुट कर दो तो वन थ्री फोर पुट करो तो टू या क्या हो जाएगा, एक्स की जगह पे वन पुट किया तो टू, फिर देखो वाई की जगह पे हमें थ्री पुट करना है तो माइनस थ्री, ठीक है, और जेड के जगह पे हमें क्या पुट करना है फोर, तो ये क्या हो जाएगा प्लस फोर और ये प्लस थ्री था ही, तो प्लस फोर और प्लस थ्री, और जो डायरेक्शन रेशियो है उसका क्या होता है यहाँ पे ए बी सी का स्क्वायर का सम हो जाता है, तो ये टू का स्क्वायर फोर माइनस वन का स्क्वायर वन और वन का स्क्वायर वन, ऐसा हो गया, ठीक है। तो यहाँ से अपन देख सकते हैं, मैं इसको और इसको कंपेयर करूँ, यानी कि क्या करूँ, x minus one upon two is equal to यहाँ पे क्या है इसके इक्वल है, तो ये देखो प्लस थ्री से माइनस थ्री तो कैंसिल, तो फोर और प्लस टू सिक्स हो गया, तो ये लिखा हुआ है minus six upon under root six लिखा हुआ है, ऐसा कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से अगर इन दोनों को कंपेयर करें तो ये हमारा आ क्या गया, x minus one is equal to, ये देखो ये रूट सिक्स लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये हो जाएगा minus two root six, two से मल्टीप्लाई होने के बाद, तो जो हमारा x का यहाँ पे कोऑर्डिनेट क्या आ गया one minus two under root six, तो ये x का कोऑर्डिनेट आ गया। सिमिलरली y का अपन कोऑर्डिनेट कैसे निकाल सकते हैं, इसको और इसको कंपेयर करके, तो क्या हो जाएगा y minus three upon minus one is equal to, ये टोटल अपन यहाँ पे देख चुके हैं क्या आता है माइनस अंडर रूट सिक्स ही आता है, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा y minus three is equal to, इससे मल्टीप्लाई करो तो ये अंडर रूट सिक्स लिखा हुआ है, तो y equal to three plus under root six आ गया y का कोऑर्डिनेट। सिमिलरली z का कोऑर्डिनेट अगर मेरे को निकालना है तो अपन क्या करेंगे, इसको और इसको इक्वेट कर देंगे, तो ये मेरा क्या हो जाएगा z minus four upon one, और ये टोटल हमारा क्या है अंडर रूट सिक्स है माइनस में, तो माइनस अंडर रूट सिक्स, तो ये कंपेयर करो तो क्या आ गया z is equal to minus root six multiply होने के बाद और ये प्लस फोर, ठीक है, तो ये z का कोऑर्डिनेट आ गया। तो हमसे एक्स वाई जेड का कोऑर्डिनेट ही पूछा गया था, यानी कि यही हमारा फुट ऑफ perpendicular हो जाता है, ठीक है। तो ये foot foot of perpendicular x y z का कोऑर्डिनेट हमारा यही हो गया, ठीक है, यानी कि ये जो हमारा ए पॉइंट है उसका कोऑर्डिनेट हमारा क्या हो गया ये तीन, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।